Hey guys, welcome back to my channel. I hope you all are doing well. तो happy Sawan to all of you. भगवान आपकी सारी अच्छी मुरादें पूरी करे। तो आज का ब्लॉग होने वाला है स्पेशल, एंजॉय कीजिए एंड तक। कुछ भी अच्छा लगे ना तो मुझे कमेंट अपने ज़रूर दीजिए, फीडबैक लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा अगर नए हैं तो, और शेयर कीजिए अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ। तो फ्रेंड्स, मॉर्निंग का टाइम है, मैं बनाने वाली हूँ नाश्ता। Tiffin box बच्चे के लिए, रोशनी का स्कूल है आज। तो मैं आटा तैयार कर रही हूँ। नमक मैं अक्सर डालती हूँ, साथ में पानी डालकर अच्छे से इसको नीट कर लूँगी। तो ये होने वाला है पूरी का आटा, जो थोड़ा सा सेमी सॉफ्ट, थोड़ा सा हार्ड होता है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं। तो बस इसको पहले मैं करके रख देती हूँ ताकि ये थोड़ा सा सेट हो जाए। और इसके बाद मैं फटाफट से बनाने वाली हूँ आलू की सब्ज़ी। जीरा आलू बनाऊँगी जो फटाफट से बन जाता है, क्विक और ईजी सा। तो मैंने थोड़ा सा एक बोल में ना हल्दी लिया है, मिर्ची पाउडर और धनिया पाउडर ऐड किया है। आलू को मैंने ऑलरेडी बॉयल करके रख लिया था छिल के, और साथ में नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा गरम मसाला और इन सबको पानी डालकर थोड़ा सा मसाला तैयार करेंगे। और ये जीरा आलू पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाता है। इस मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसके बाद ऑयल ऐड किया है मैंने, तेल को अच्छे से गर्म करना है, जीरा ऐड किया, थोड़ा सा हींग को पका लीजिए। और इसके बाद जो साबुत मिर्च होता है ना, उसको तोड़कर थोड़ा सा टुकड़े में करके आप डालो। इसका टेस्ट स्मोकी फ्लेवर सा थोड़ा सा आता है मिर्च का, अच्छा लगता है। इसको भी हल्का सा पका लेंगे। और ये जीरा आलू पूरी के साथ बहुत ज़्यादा अच्छा जाता है, इसीलिए मैंने पूरी का आटा तैयार किया है। और इस मसाले को है ना वो डाल दिया है मैंने। और इसके बाद जो कसूरी मेथी होती है उसको डालकर अच्छे से मसाले को कुक करना है। थोड़ा सा ऑयल सेपरेट हो गया। और इसके बाद ऑलरेडी बॉईल किया हुआ आलू था, इसको डालना है। थोड़ा सा हल्का सा मैश कीजिए, थोड़े से खड़े रहने चाहिए तो अच्छे लगते हैं जीरा आलू। और जीरा आलू कई तरह से बनता है, मैंने इसमें कोई भी प्याज और लहसुन अदरक का यूज़ नहीं किया है। बस इसको आलू को अच्छे से थोड़ा सा भून लेना है एक से दो मिनट मीडियम फ्लेम पर। और मसाले अच्छे से कोट हो चुका है। बस ऊपर से थोड़ा सा आपको आमचूर पाउडर ऐड करना है। अगर आमचूर पाउडर नहीं है तो आप इसमें जो लेमन जूस होता है, नींबू का रस ऐड कर दीजिए, अच्छा लगता है। बस ऊपर से धनिया पत्ता ऐड कीजिए और ये जीरा आलू बहुत ज़्यादा अच्छा जाता है पूड़ी पराठे के साथ। तो बस धनिया पत्ता ऐड किया है मैंने, मिक्स किया है। आलू की सब्ज़ी तो बनकर तैयार है। तो ये ज़्यादातर जो होता है ना टिफ़िन के लिए परफेक्ट है, अगर ठंडा भी हो जाए तो भी बच्चों को अच्छा ही लगता है। तो बस मैंने ऑयल डाला है कढ़ाई में गर्म होने के लिए। बस थोड़ा सा जो लोई है ना मैं कर लूँगी और एक ही साथ थोड़े थोड़े जो बेल लेती हूँ उसको प्लेट में मैं रखते जाऊँगी ताकि फटाफट से जो है ना सिक जाता है। इस तरह से बैच वाइज करने से क्या होता है, टाइम भी सेव होता है। तो बस रोशनी खा के भी जाएगी और साथ में यही टिफ़िन लेके भी जाएगी। तो थोड़ा सा मैं इसको खिला के भेजती हूँ क्योंकि आजकल ना बहुत टाइम हो जाता है। सुबह जैसे कि पाँच से साढ़े पाँच बजे हम लोग दोनों उठ जाते हैं, वो नहाने जाती है, फिर स्कूल रहता है उसका, और वहीं से जैसे दो बजे छुट्टी होती है, दो पंद्रह तक तो वैन वाले आते हैं, फिर उसको वहीं से वहीं उसको कोचिंग में छोड़ देते हैं और फिर मैं उसको लेने जाती हूँ। तो फ्रेंड्स उसको आते हुए करीब फोर फिफ्टीन शाम के या साढ़े चार भी बज जाते हैं। तो इस तरह से स्कूल से कोचिंग सारा दिन बच्चा बहुत ज़्यादा बिज़ी रहता है। एक स्ट्रगल पीरियड होता है हम सभी के लाइफ में।
और मुझे लगता है ना कि जीवन में किसी को भी शांति नहीं है। जब बच्चा तीन साल से ऊपर का हो जाता है, जब पढ़ने लगता है ना, उसी समय से उसका तो पूरा स्ट्रगल शुरू हो जाता है। तो ये पार्ट ऑफ द लाइफ है, सभी को करना पड़ता है। तो ये आलू की टेस्टी सब्जी है और साथ में फ्रेंड्स मैं पूड़ी रख दूँगी उसका टिफ़िन। तो बस रोशनी खा रही है, उसका टिफ़िन भी लग गया है। पूरी और आलू की सब्जी, ये काफ़ी ज़्यादा बेस्ट ऑप्शन होता है बच्चों के लिए, तो बिल्कुल परफेक्ट होता है टिफ़िन के लिए। तो बस मैं रोशनी का चोटी कर रही हूँ, उसका भी क्लास टेस्ट चल रहा है, इसीलिए वो अपने हाथ में बुक लेके है। काफ़ी ज़्यादा सिंसियर है तो अपना टाइमली वो पढ़ाई कर लेती है। मुझे कभी भी बच्चों को बोलना नहीं पड़ता है कि पढ़ो या कुछ भी, काफ़ी ज़्यादा सिंसियर है, तो इसीलिए मैं पढ़ाई को लेकर कोई टेंशन नहीं लेती हूँ बच्चे का। और मैंने चाय चढ़ा दी और अपने गर्म पानी जो होता है ना, मैं अक्सर लेती हूँ नींबू और साथ में हनी डालकर, अच्छा सा वेट लॉस होता है। एक्चुअली मैं काफ़ी दिनों से ले रही हूँ, इसका काफ़ी ज़्यादा फ़र्क भी मुझे पड़ा है। तो मैंने नींबू और साथ में जो है ना हनी पानी में डाल के रख दिया, रोशनी उसको गर्म कर देगी अवन में। बस ये मेरी चाय भी बन चुकी है मॉर्निंग की। तो बस पापा के लिए और मेरे लिए है चाय। तो बस मैं अपना लूँगी। रोशनी ने अच्छे से गर्म कर दिया है, उसको पता है कभी कभार वो मेरे लिए खुद ही लेमन हनी वाटर बना देती है, तो मैं अभी लेती हूँ। एवरी मॉर्निंग खाली पेट में अगर आप लेते हो ना, जो फैट होता है वो डेफिनेटली बर्न होता है, थोड़ा सा धीरे धीरे बर्न होता है, बट डेफिनेटली अगर आप इसको कंटिन्यूस लेते हो ना तो अच्छा सा होता है। जो फैट है ऑलमोस्ट पिघलता है, ये मैंने खुद से ऑब्ज़र्व किया है। तो रोशनी चले गई है, आज वो लिफ्ट नहीं ली है, आज उसने डायरेक्ट स्टेयरकेस से नीचे उतरी है। इसके बाद जो भी है ना, मैंने थोड़ा सा क्लीन अप किया है। जो बेड के ऊपर में ना काफ़ी ज़्यादा डस्ट हो जाता है हमारे यहाँ, जो एमपी सतना में ना अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा है, तो इतनी ज़्यादा धूल आती है घर में कि रोज़ मुझे जो है ना पोछा वगैरह भी करना ही पड़ता है। और ऊपर से जो है ना डस्टिंग वगैरह मैंने कर दिया है और मैं बेडशीट लगा दूँगी। तो मैंने ऑर्डर किया था एक न्यू बेडशीट और वो आज आने वाला है फ्रेंड्स, मैं आपको डेफिनेटली दिखाऊंगी। तो ये किंग साइज़ बेड है, नाइन इंटू नाइन का पूरा बेडशीट है ना, काफ़ी ज़्यादा बड़ा आता है और अच्छा भी लगता है, पूरा अच्छे से कवर अप हो जाता है। तो इसके बाद जो भी थोड़े बहुत जो है नाश्ता के जो बर्तन है ना वो मैंने क्लीन कर लिए, थोड़े थोड़े करके ही कर लेती हूँ, जब दिखता है तभी कर लेती हूँ, वरना काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए मैं क्लीन अप करके रख देती हूँ। ये पापा की थाली मैंने लगा दी है, आलू की सब्जी साथ में पूरी है, और ये मैं रख दूँगी उनके लिए चाय। तो वो वॉकिंग करके आ गए हैं। इसके बाद जो है ना मेरा नहाना धोना हुआ है, और जैसा कि आप हमेशा अगर ब्लॉग देखते हो तो आपको पता होगा मैं नाश्ता बाद में करती हूँ, सबसे पहले मेरी होती है पूजा। तो पूजा सबसे पहले होना चाहिए, बाद में पेट पूजा होना चाहिए। तो फ्रेंड्स श्री कृष्ण कहते हैं कि जो सच्चे लोग होते हैं ना उनको किसी की प्रशंसा की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सत्य हमेशा तेल की बूंद के समान होता है, कितना भी पानी डालो वो ऊपर आ ही जाता है। उसी तरह से जो प्रेम में रहते हैं वो छल नहीं समझ पाते, और जो छल में रहते हैं उनको किसी का प्रेम समझ नहीं आता है।
तो हमेशा धैर्य और सत्य के साथ रहिए, भगवान आपके साथ हमेशा रहेंगे। तो इसके बाद जो है ना, पूजा करने के बाद मेरा हुआ अपना नाश्ता, पूरी सब्जी और साथ में मेरी चाय। और ये लंच टाइम है फ्रेंड्स, 11:30 से ऊपर हो चुका है। मैं बनाने वाली हूँ पनीर की सब्जी। तो सारा कुछ जो है ना प्रिपेयर मैं कर लेती हूँ, जो कटिंग चॉपिंग है प्याज वगैरह। तो पनीर की जो भी सब्जी है वो उसके लिए जो शिमला मिर्च है, प्याज है, बारीक काटना है, तो ये सारा चॉपर से मेरा हो जाता है। और ये काफ़ी अच्छा चॉपर है फ्रेंड्स, मैंने शेयर किया है इसका फुल रिव्यू भी। और ये अच्छे से फ़ाइन बिल्कुल कट करता है। और दाल और चावल भी बनाऊंगी, तो मटर पुलाव बनाने वाली हूँ। उसके लिए मैंने बासमती राइस लिया है, इसको अच्छे से मैं वॉश करके रख दूँगी ताकि ये अच्छे से फूल जाए। बनाने के वक्त ना जब आप पुलाव वगैरह बनाते हो राइस तो अच्छा सा सॉफ्ट बनता है और बिल्कुल खिले खिले बनते हैं। तो वॉश करके करीब आधे घंटे के लिए मैं रख दूँगी इसको। तो इसके बाद जो है ना मैंने काली उड़द दाल ली है और इसको मैं अच्छे से वॉश करूँगी, इसको भी भिगो के रख दूँगी। अगर आपको जल्दी बनाना है तो गर्म पानी में थोड़ा सा भिगो के रख दीजिए एक से दो घंटा। तो इसको मैं बाद में बनाऊँगी, अभी मैं भिगो के रख दी हूँ। तो ये क्या होता है, गर्म पानी में अगर आप डाल के रखते हो तो थोड़ा सा जल्दी फूल जाता है। और कोई भी दाल अगर आप भिगो के बनाते हो तो अच्छा बनता है। तो बस थोड़ा सा तेल में मैंने प्याज को अच्छे से फ्राई किया है और इसके बाद जो है ना शिमला मिर्च मोटे टुकड़े में कटा हुआ उसको भी भून लिया है और इसमें डालूँगी, ये मैं पनीर की सब्ज़ी बना रही हूँ, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ में थोड़ा सा नमक। और इसमें मैं डाल लूँगी भूनने के बाद हल्का सा जो कच्चापन है हल्दी का वो निकल जाए। अब मैं इसमें डाल दूँगी पनीर और पनीर को भी हल्का सा चला लेना हल्के हाथों से, थोड़ा सा कलर आ जाए बस, इसको फिर मैं निकाल लूँगी। और ये फटाफट से बनने वाली पनीर की रेसिपी है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनता है। इसमें कोई काजू मेवा कुछ भी नहीं डालना होता है, सिंपल बस तैयार हो जाता है। तो ये हल्का सा रंग चेंज हो गया है, बस मैं इसे निकाल लेती हूँ। और ये फिर मैं इसकी जो है ना ग्रेवी वगैरह भी तैयार कर लूँगी, तो जल्दी से बन जाता है। थोड़ा सा ऑयल मैंने डाला है पैन में और इसके गर्म होने के बाद जो भी खड़े मसाले होते हैं ना, जीरा, तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, ये सारा कुछ डालिए। और इसके बाद बारीक कटा हुआ जो प्याज है ना, आप चाहे तो पेस्ट भी डाल सकते हैं, उससे भी अच्छा रिच और क्रीमी और ज़्यादा बनेगा। तो बारीक कटा हुआ प्याज को अच्छे से भूनने के बाद मैंने अदरक लहसुन को भी अच्छे से भून लिया है और जो भी कच्चापन है ना वो बस निकल जाए। और इसके बाद जो भी है मसाले वगैरह वो भी ऐड करने होंगे। सबसे पहले मैं टोमेटो प्यूरे ऐड करती हूँ। तो अभी टमाटर बहुत ज़्यादा महंगे हैं हमारे यहाँ भी, तो आपके यहाँ कितने चल रहे हैं फ्रेंड्स बताइएगा ज़रूर। और इसके बाद जो टोमेटो प्यूरे मैंने पीस लिया था पहले से ही वो ऐड कर दिया है। नमक स्वाद अनुसार, साथ में हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर ऐड किया है। और ये जो बेसिक मसाले हैं सभी सब्जियों में ऑलमोस्ट सेम ही डालते हैं, अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मिर्ची पाउडर थोड़ा सा मैंने कसूरी मेथी मैं ऐड करती हूँ ताकि अच्छा सा टेस्ट आए। और जो कसूरी मेथी है ना एक्चुअली जो पनीर के साथ ज़्यादा अच्छा जाता है। इसके बाद पानी ऐड करना है और मसाले को करीब हम कुक करेंगे मीडियम टू स्लो फ्लेम पर जब तक ऑयल अच्छे से सेपरेट ना हो जाए। तो एक तरफ मसाले कुक हो रहे हैं तब तक मैं एक तरफ जो है ना दाल को कुक होने के लिए रख देती हूँ प्रेशर कुक। तो ये काली उड़द दाल को मैंने जो भिगोया हुआ था उसमें थोड़ा सा पानी, हल्दी डाल लिया है।
तो मैंने गैस पे इसको भी चढ़ा दिया है। एक तरफ़ जब तक छः से सात सीटी मीडियम फ्लेम पर आते रहेगा या तब तक कुक करना जब तक ये दाल अच्छे से पक ना जाए, थोड़ा सा वक्त लेता है। और इसके बाद जो है ना पनीर का मसाला भी एक तरफ तैयार हो चुका है। इसमें से ऑयल सेपरेट होने के बाद बस ये फ्राई किया हुआ जो पनीर है, शिमला मिर्च, प्याज है ना, इसको बस ऐड कर लेते हैं। और पनीर को कभी भी बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना चाहिए, वरना वो च्यूई हो जाता है, तो हल्का सा ही कुक कीजिए। तो बस पनीर को मैंने हल्के हाथों से मिक्स किया मसाले के साथ, क्योंकि पनीर काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है तो टूट भी जाते हैं। और इसमें मैंने थोड़ा सा किचन किंग मसाला ऐड किया है। आप चाहे तो इसमें ना जो थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर सकते हैं, अगर नहीं है तो। तो आज मैंने ये मसाला ऐड किया है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, थिकनेस अपने हिसाब से भी रख सकते हो। बस इसको थोड़ा सा थिक होने तक मैं इसको पका लूँगी। फ्यू मिनट्स कुक करना है, ज़्यादा कुक नहीं करूँगी, क्योंकि थोड़ा सा ये ठंडा होने के बाद ये ग्रेवी और ज़्यादा थिक भी हो जाती है। तो ये बस तैयार है फ्रेंड्स। और इसके बाद लास्ट में फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया और फ्रिज में रखी हुई मलाई या आपके पास अमूल फ्रेश क्रीम है ना, वो थोड़ा सा ऐड कर दीजिए ताकि इसकी जो कंसिस्टेंसी है रिच हो जाए। और बस इसको मिक्स कर देना है। इस फ्लेम को टोटली मैंने ऑफ़ कर दिया, धनिया पत्ता डाल लिया है, आप देख सकते हो। थोड़ा सा ठंडा हुआ, ये काफ़ी अच्छा खासा थिक हो चुका है, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसके बाद जो है ना मैं मटर पुलाव बनाने वाली हूँ। थोड़े से तेल को मैंने गर्म किया था और इसमें जीरा को पका लिया है। तेज पत्ता को पकाने के बाद मैंने इसमें बारीक कटा हुआ जो है ना प्याज ऐड किया था। थोड़ा सा इसको पकने के बाद अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया, या आप चाहे तो टुकड़े में कटा हुआ जो अदरक लहसुन है उसको भी भून सकते हैं। और इसको भूनने के बाद मैंने इसमें डाल लिया है फ्रोज़न मटर था मेरे पास, तो मैं अक्सर लेके आके रखती हूँ फ्रिज में और जब भी जाती हूँ पैकेट उठा लाती हूँ जो रिलायंस से। तो बस इसके बाद थोड़ा सा मटर को भूनना है, हल्का सा गरम मसाला ऐड कर लिया है और भूनने के बाद मैं इसमें डालूँगी हरी मिर्च को बीच में से स्लिट कर लिया है। हरी मिर्च का जो फ्रेशनेस होता है ना फ्रेंड्स, वो आपके जो सब्जियों का या कुछ भी चीज़ों का ना स्वाद अच्छा सा बढ़ा देता है। तो इसका जो फ्रेश टेस्ट होता है मिर्च का बहुत ज़्यादा अच्छा आता है पुलाव में भी। बस उसको डाला है और जो सोक किया हुआ बासमती राइस है ना उसको ऐड किया है, नमक ऐड किया है और थोड़ा सा गरम मसाला डालकर चावल का मॉइस्चर सूखने तक पकाया है। और इसके बाद मैंने जैसे एक कटोरी जो बासमती राइस लिया था ना, तो उस हिसाब से मैं दो कटोरी से थोड़ा सा कम पानी ऐड करूँगी। इससे क्या होता है ना, आपके चावल खिले खिले बनेंगे। थोड़ा सा विनेगर या नींबू का रस ऐड कीजिए किसी भी पुलाव में या राइस में, तो आपके जो चावल है ना बिल्कुल खिले खिले बनते हैं। और प्रॉपर क्वांटिटी में अगर आपने जो पानी डाला ना तो बिल्कुल परफेक्ट बनता है। तो बस मैं इसको ढक के रख दी हूँ मटर पुलाव को बिल्कुल स्लो फ्लेम पर कुक होने के लिए। और मैं जो है ना दाल को पका लूँगी। दाल ऑलरेडी बॉयल हो चुका है। थोड़े से तेल में मैंने जीरा डाला है, प्याज, अदरक, लहसुन और साथ में लाल मिर्च को पकाने के बाद मैंने इसमें टमाटर ऐड कर लिया है। टमाटर को सॉफ्ट होने तक मैं पकाऊंगी। तो ये तड़का लगाऊंगी मैं दाल के लिए, काली उड़द दाल के लिए। मिर्ची पाउडर ऐड कीजिए अपने हिसाब से, और चाहे तो आप हरी मिर्च भी डाल सकते हो। तो मैं सिंपल ही रखी हूँ। और इसके बाद जो बॉयल किया हुआ, मैश किया हुआ, एक्चुअली हल्का सा मैश कर लिया था पहले से ही मैंने दाल को, तो ये एक प्रॉपर कुक हो जाए ना तभी आप दाल आपकी अच्छी बनती है, वरना अगर अच्छे से पके नहीं तो पानी अलग दाल अलग हो जाती है। बस इसको अच्छे से मैंने और मैश कर लिया है।
तो बस मैंने इसमें जो नमक स्वाद अनुसार ऐड कर लिया है, मैंने इसमें कोई पानी ऐड नहीं किया, जितना था उतना ही काफ़ी है। थोड़ा सा थिक ही बना रही हूँ, आप चाहे तो इसको पतला भी बना सकते हैं। तो ये अच्छी लगती है। सम टाइम जो दाल है ना चेंज करते हैं, इसको जीरा राइस के साथ भी अगर आप खाते हो तो अच्छा लगता है। बस दाल को मैंने पका लिया है, धनिया पत्ता डालकर ये बनकर तैयार है। एक तरफ मटर पुलाव भी बन चुका है। मैं बना रही हूँ लास्ट में जो है ना रोटी बना रही हूँ। तो अभी सारी ही सब्जियों का काफ़ी ज़्यादा रेट बढ़ा हुआ है फ्रेंड्स, तो हमारे यहाँ भी टमाटर का रेट तो बहुत ही ज़्यादा है। तो बस फ्रेंड्स मैं रोटी बना ले रही हूँ और मैं रोशनी के बारे में एक चीज़ कहना चाहूँगी जो मैंने ऑब्ज़र्व किया, जो मेरे दिल को छू गई वो बात, तो मैं आपको बताती हूँ। कल मैंने रोशनी को खाना दिया और मैं पूछती हूँ कि खाना कैसा बना बेटा, तो वो कहती है आप तो हमेशा ही अच्छा बनाते हो मम्मा, अच्छा बनाए। तो मैं बोलती हूँ कि बेटा आप लोग हमेशा ही तारीफ़ करते हो, कभी भी कुछ भी बुरा नहीं बोलते हो, चाहे वो खाने से रिलेटेड हो चाहे किसी भी चीज़ से, तो आपको ये गुण आए कहाँ से? मैंने रोशनी को बोला। तो रोशनी ने कहा मम्मा आपसे सच में मेरे चेहरे पे उस समय स्माइल आ गई थी, क्योंकि गुण चाहे किसी से भी आए हो तो ये एक बहुत बड़ा पॉजिटिव साइन होता है। जब आपके बच्चे हो या कोई भी हो ना, जो इंसान हमेशा पॉजिटिव सोचता है सभी के लिए और अच्छा ही बोलता है, किसी की कमियां नहीं गिनाता है और सब चीज़ में एडजस्ट कर लेता है। और मैंने बच्चों को हमेशा से ही सिखाया है कि हर चीज़ में एडजस्ट करना सीखो, कहीं भी आप जाओगे तो वहाँ भी एडजस्टमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिस इंसान ने एडजस्टमेंट सीख लिया ना फ्रेंड्स, वो कहीं भी रह सकता है खुश होकर, अपने जीवन को शांति से गुजार सकता है। तो बस मेरा खाना तैयार हो गया था, मैंने पापा को दिया था। उसके बाद जो भी बर्तन वगैरह ना क्लीन अप करने के बाद मुझे रोशनी को कोचिंग से लेने जाना पड़ता है फ्रेंड्स। ये मेरा रोज़ का रूटीन हो चुका है। तो रोशनी जैसे कि स्कूल से ही कोचिंग चली जाती है, तो वहीं से मुझे अभी पिक करने जाना, मैं तैयार हो चुकी हूँ। और इसके बाद पापा को तो मैं ऑलरेडी दे देती हूँ पहले से ही, क्योंकि रोशनी को तो काफ़ी ज़्यादा वक्त लगता है। तो बस रेडी होके मैं उसको ले आई हूँ घर में और रोशनी थोड़ा बहुत जो है ना शूट कर देती है। बस घर आने के बाद दोनों ने ड्रेस चेंज किया। रोशनी के लिए मैंने गर्मा गर्म रोटी बना दी थी और मैंने रोशनी को खाना दिया। और अमेज़ॉन से मैंने कुछ परचेज़ किया था, वो आ गया है।
तो फ्रेंड्स आज मुझे रिसीव हुआ है दो आइटम और मैं आपको दिखाती हूँ और देखूंगी इसको। ये आप देख सकते हो, ये एक्चुअली आप जो नमकीन बनाते हो ना पोहा छानने वाला, वो मैंने लिया है। अच्छा खासा इसका है और काफ़ी सारा पोहा एक बार में आ भी जाएगा, आप देख सकते हो। बहुत अच्छा है, मटेरियल वाइज भी अच्छा है। और नेक्स्ट है, इसका मैं यूज़ करके आपको बताऊंगी। मैं जो नमकीन बनाने वाली हूँ उसी के लिए मैंने एक्चुअली मंगाया था। और नेक्स्ट है, मैंने बेडशीट मंगाया है, दिखाती हूँ आपको।
ये भी ब्लू है, इसमें फ्लोरल सा पैटर्न है और तो इसका मैं लिंक दे दूँगी इन दोनों का, अगर आप चाहो तो परचेस कर सकते हो। तो देख सकते हो इसका, जब मैं बिछाऊँगी तो आपको पूरा अच्छे से क्लैरिटी हो जाएगी। काफ़ी अच्छा है वैसे इसका मटेरियल वाइज और अच्छा दिख रहा है है ना रोशनी? देखो।
हम्म।
तो ये फ्लोरल सा पैटर्न है, सारे ब्लू ब्लू हो गए। अब नेक्स्ट टाइम मैं लूँगी थोड़ा सा डिफरेंट कलर, सेम ऐसे ही जो है ना प्रिंट है, मैं बिछाऊँगी तो आपको दिखाऊँगी डेफिनेटली। इसके पिलोज भी अच्छे बड़े बड़े हैं। तो एक ब्रांड इसी का मैंने लिया था। तो चलते हैं अभी किचन में, रोशनी अपना खाना खा रही है, मैं किचन में बनाती हूँ इसी का यूज़ करके और किस तरह से बनेगा दिखाती हूँ आपको, तो इसका ट्रायल भी हो जाएगा।
तो अभी मैं आ चुकी हूँ किचन में। तो ये थोड़ा सा जो थिन वाला अगर आप पोहा लेते हो ना, जो फ्लैटन वाला पोहा, वो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो बस तेल को अच्छे से मैंने गरम कर लिया है और ये जो छन्नी है ना, इसमें पोहा डालकर एक ही बार में अच्छे से हाई फ्लेम पर ही करना है आपको। तो ये फटाफट से ये पफ अप हो जाता है, आप देख सकते हो। और एक बोल में मैं डालते जाऊंगी इसको इस तरह से सेकते हुए। तो थोड़ा सा जो बारीक वाला जो होता है ना पोहा होता है, उससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनता है। मेरे पास थोड़ा सा मीडियम वाला था, बट इससे भी कुरकुरा बनेगा अगर आप अच्छे से इसको सेक लेंगे डीप फ्राई। जो ये जो डीप फ्राई वाला बनता है ये ज़्यादा टेस्टी बनता है, जो सिंपल भून लेते हैं ना वो उतना ज़्यादा टेस्टी नहीं लगता, दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। और इसके बाद मैंने मूंगफली को भी इसी तरह से फ्राई कर लिया है। ये छन्नी में करी पत्ता को भी फ्राई कर लिया है फ्रेंड्स। एक ही साथ सारी चीज़ों को मैंने बोल में ऐड किया। अब थोड़ा सा मसाला तैयार करेंगे। थोड़े से तेल को मैंने गर्म किया, आप चाहे तो जीरा भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने स्किप किया है। थोड़ा सा मिर्ची पाउडर को पका लेने के बाद थोड़ा सा नमक, हल्दी पाउडर, साथ में भुना हुआ जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर, हल्का सा हल्दी जो होता है ना जस्ट फॉर कलर अगर आपको चाहिए तो डालिए, वरना स्किप कर दीजिए। स्लो फ्लेम पर मसाले को कुक कर लेना ताकि वो जले नहीं। और बस ये जो है ना फ्राई किया हुआ पोहा या चूड़ा कह लीजिए, उसमें डाल दीजिए और अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा कुरकुरी बनती है, बहुत ज़्यादा टेस्टी। और जो सिंपल जो भून के हम लोग जो कढ़ाई में बनाते हैं ना फ्रेंड्स, उससे ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एज अ ट्रैवल फ्रेंडली भी आप है ये, एक्चुअली आप ज़्यादा बना के अपने बच्चों को दे सकते हैं। ट्रैवल में कहीं जाओ तो ले सकते हैं। और इसे एयर टाइट कंटेनर में रख दीजिए और खाते रहिए जब मन जाए। और ये मेरे मिस्टर ना प्याज डालकर खाते हैं, उनको ज़्यादा पसंद है ये वाला जो है नमकीन। और इसके बाद शाम को है ना मैंने चाय बना ली थी। वेदर थोड़ा सा है क्लाउडी हो रखा है फ्रेंड्स, आपको दिखाती हूँ। और मैंने चाय छान ली है, बन चुकी है मेरे लिए और पापा के लिए। और बस मैंने, जैसे कि मैं लंच नहीं करती हूँ तो मैंने एंजॉय किया चाय के साथ। ये जो नमकीन है बहुत ज़्यादा अच्छी बनी थी, बिल्कुल कुरकुरी। और आज का ब्लॉग थोड़ा सा भी पसंद आए ना तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो आज का ब्लॉग मैं ही एंड करती हूँ, मिलते हैं अनदर ब्लॉग के साथ। Stay blessed and happy, tata and bye bye.